नमस्कार, Daily PCS GK में आपका स्वागत है। शुरुआत करते हैं अभ्यास प्रश्न से। हमारा प्रश्न था, निम्नलिखित में से किस देश के साथ भारत टू प्लस टू वार्ता का आयोजन नहीं करता? A America, B Australia, C Japan या फिर डी जर्मनी। इसका सही उत्तर है विकल्प डी जर्मनी। हाल ही में दूसरी भारत ऑस्ट्रेलिया टू प्लस टू वार्ता नई दिल्ली में आयोजित की गई। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने ऑस्ट्रेलियाई रक्षा मंत्री रिचर्ड मार्लेस और विदेश मंत्री पेनी वोंग के साथ टू प्लस टू संवाद की सह अध्यक्षता की। इस वार्ता में कई क्षेत्रों में बहुआयामी भारत ऑस्ट्रेलियाई संबंधों को गहरा करने पर विचारों का आदान प्रदान किया। इनमें रक्षा एवं सुरक्षा, व्यापार व निवेश, महत्वपूर्ण खनिज, ऊर्जा, जलवायु परिवर्तन, विज्ञान और प्रौद्योगिकी, अंतरिक्ष, शिक्षा और लोगों से लोगों के बीच संबंध जैसे क्षेत्रों को शामिल किया गया। साथ ही क्षेत्रीय एवं वैश्विक मुद्दों पर भी चर्चा हुई और बहुपक्षीय सहयोग को मजबूत करने के लिए साझा प्राथमिकताओं पर भी विचारों का आदान प्रदान किया गया। आइए जानते हैं संक्षिप्त में टू प्लस टू वार्ता क्या है। टू प्लस टू मंत्री स्तरीय वार्ता दो देशों के बीच उच्चतम स्तरीय संस्थागत तंत्र है। यह संवाद का एक प्रारूप है जहां रक्षा, विदेश मंत्री या सचिव दूसरे देश के अपने समकक्षों से मिलते हैं। भारत का चार प्रमुख रणनीतिक साझेदारों अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, जापान और रूस के साथ टू प्लस टू संवाद है। रूस के अलावा अन्य तीन देश भी क्वाड में भारत के भागीदार हैं। अब आज के सेशन की शुरुआत करते हैं और पहला प्रश्न है, हाल ही में भारतीय सिनेमा का विशेष मान्यता पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? A Sara Ali Khan, B Alia Bhatt, C Madhuri Dixit या फिर डी कंगना रानौत। इसका सही उत्तर है विकल्प सी। हाल ही में भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव IFFI में अभिनेत्री Madhuri Dixit को भारतीय सिनेमा में विशेष पहचान बनाने के लिए पुरस्कृत किया गया। इस पुरस्कार को घोषणा केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण और खेल मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर, सूचना एवं प्रसारण राज्य मंत्री डॉक्टर एल मुरुगन और गोवा के मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत ने की। आपको बता दें कि भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव IFFI एक नौ दिवसीय समारोह है जिसका आयोजन गोवा के पणजी में doctor Shyama Prasad Mukherjee indoor stadium में किया जा रहा है। इस वर्ष इसका चौवनवां संस्करण आयोजित हो रहा है। आपको बता दें कि ऑस्कर विजेता और हॉलीवुड अभिनेता माइकल डगलस को IFFI के समापन समारोह के दौरान IFFI लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। इस वर्ष कुल पंद्रह फीचर फिल्में महोत्सव के शीर्ष पुरस्कार गोल्डन पीकॉक पुरस्कार के लिए प्रतिस्पर्धा कर रही हैं। अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के बारे में इसकी स्थापना उन्नीस सौ बावन में हुई थी। यह दक्षिण एशिया का एकमात्र फिल्म महोत्सव है। इसका लक्ष्य महत्वाकांक्षी फिल्म निर्माताओं, सिनेमा प्रेमियों और उद्योग के पेशेवरों को दुनिया भर के उत्कृष्ट सिनेमा तक पहुंच के लिए एक मंच प्रदान करना है।
निम्नलिखित व्यक्तियों में से किसने हिंदू शास्त्रों द्वारा विधवा पुनर्विवाह का सुझाव दिया, जिनके इस सुझाव को ब्रिटिश अधिकारियों ने हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम 1856 में अंगीकृत किया? A Swami Dayanand Saraswati, B Ishwarchandra Vidyasagar, C Raja Rammohan Roy, D Swami Vivekananda. इसका सही उत्तर है विकल्प बी Ishwarchandra Vidyasagar. Ishwarchandra Vidyasagar ने लोगों को समझाया कि हिंदू शास्त्रों में विधवा पुनर्विवाह की अनुमति है। इसे पराशर संहिता, जो संस्कृत का एक प्राचीन विधिक ग्रंथ है, में एक ऐसा छंद मिला था जिसमें विधवा पुनर्विवाह का पक्ष लिया गया था। वे अत्यंत प्रभावशाली थे तथा 4 अक्टूबर 1855 को उन्होंने एक याचिका दर्ज की, जिसमें उन्होंने सरकार में विधवा पुनर्विवाह के मार्ग में आने वाली सभी बाधाओं को दूर करने के लिए कानून पारित करने का निवेदन किया। इस सुधारक के ब्रिटिश अधिकारियों का ध्यान विधवा पुनर्विवाह विधेयक की तरह खींचा तथा वर्ष 1856 में ब्रिटिश अधिकारियों ने इस विधेयक को पारित करके इसे एक कानून का रूप दे दिया। Ishwarchandra Vidyasagar के बारे में जानते हैं। यह 19वीं सदी के महानतम बुद्धिजीवी और समाज सुधारक थे। इनका जन्म 26 सितंबर 1820 को पश्चिम बंगाल में हुआ था। इन्हें अठारह सौ उनतालीस में विद्यासागर की उपाधि प्रदान की गई थी। अगला प्रश्न, हाल ही में किस भारतीय को इंटरनेशनल एमी अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया? A Veer Das, B Pankaj Tripathi, C Kangana Ranaut या फिर डी श्रेया घोषाल। इसका सही उत्तर विकल्प ए Veer Das. हाल ही में कॉमेडियन Veer Das ने इंटरनेशनल एमी अवार्ड 2023 में कॉमेडी के लिए इंटरनेशनल एमी जीता है। इन्होंने Netflix comedy special Vir Das landing और डेरी गर्ल सीजन 3 के लिए यह पुरस्कार जीता है, जिससे वह यह उपलब्धि हासिल करने वाले पहले भारतीय कॉमेडियन बन गए हैं। आपको बता दें कि यह Veer Das का दूसरा अंतर्राष्ट्रीय एमी नामांकन है। साथ ही निर्माता एकता कपूर को इंटरनेशनल एमी डायरेक्टोरेट अवार्ड से सम्मानित किया गया। एमी पुरस्कार विजेता 2023 के अन्य विजेताओं की सूची देखते हैं। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री लोकेडा डाइव में कार्ला सूजा, सर्वश्रेष्ठ अभिनेता द रिस्पॉन्डर में मार्टिन फ्रीमैन, सर्वश्रेष्ठ TV movie mini series La Caída dive, best drama series पुरस्कार German web series the Empress. अगला प्रश्न, वे परमाणु जिनमें प्रोटॉन की संख्या समान होती है लेकिन न्यूट्रॉन की संख्या भिन्न होती है क्या कहलाते हैं? A prototype, B genotype, C isotype या फिर डी मोनोटाइप। इसका सही उत्तर है विकल्प सी Isotype. वैज्ञानिकों ने US national superconducting cyclotron प्रयोगशाला में बेरिलियम परमाणुओं में ऑक्सीजन Isotope की किरणों को तोड़कर Nitrogen-9 नामक एक Isotope के संकेत खोजे।
Nitrogen-9 नाभिक के बारे में जानते हैं। इसकी विशेषता सात प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन है, जो असामान्य रूप से उच्च प्रोटॉन टू न्यूट्रॉन अनुपात है। इस असमानता का Isotope की स्थिरता पर गंभीर प्रभाव पड़ता है, जो इसकी क्षय प्रक्रियाओं के साथ साथ समग्र व्यवहार को भी प्रभावित करता है। आपको बता दें कि अधिकांश नाइट्रोजन Isotope नाइट्रोजन 14 के आते हैं, जिसमें सात प्रोटॉन और सात न्यूट्रॉन होते हैं। लेकिन भौतिकविदों का कहना है कि Nitrogen-9 Isotope में केवल दो न्यूट्रॉन के साथ अलग प्रकार दिखाई देता है। गौरतलब है कि वे परमाणु जिनमें प्रोटॉन की संख्या समान होती है लेकिन न्यूट्रॉन की संख्या भिन्न होती है, Isotope कहलाते हैं। अगला प्रश्न, माउंटबेटन योजना निम्नलिखित में से किसका आधार बनी? ए ब्रिटिश शासन की निरंतरता की, बी डोमिनियन स्टेट्स की, सी देश के विभाजन एवं सत्ता हस्तांतरण की, या फिर डी सांप्रदायिक समस्याओं के समाधान की। इसका सही उत्तर है विकल्प सी देश के विभाजन एवं सत्ता हस्तांतरण की। 22 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत के अंतिम वायसराय के रूप में लॉर्ड माउंटबेटन भारत आए। उनका उद्देश्य यथाशीघ्र भारत को पूर्ण स्वतंत्रता देना था। लगभग दो माह की बातचीत के उपरांत माउंटबेटन इस निष्कर्ष पर पहुंचे कि विभाजन ही एकमात्र विकल्प है। अतः 20 फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को प्रधानमंत्री क्लेमेंट एटली ने भारत विभाजन की एक योजना तैयार की। अंततः 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को माउंटबेटन ने भारत के विभाजन के साथ सत्ता हस्तांतरण की एक योजना प्रस्तुत की, जिसे माउंटबेटन योजना या 3 जून योजना कहा गया है। यही योजना भारत के विभाजन का आधार बनी, जिसने भारत को भारत और पाकिस्तान में विभाजित कर दिया। आपको बता दें कि माउंटबेटन भारत के अंतिम वायसराय थे। अगला प्रश्न, Saint Mirabai का जन्म स्थान किस राज्य में स्थित है? A Rajasthan, B Madhya Pradesh, C Uttar Pradesh या फिर डी महाराष्ट्र। इसका सही उत्तर है विकल्प ए राजस्थान। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 23 नवंबर 2023 को उत्तर प्रदेश के मथुरा में Saint Mirabai की 525वीं जयंती मनाने के लिए Saint Mirabai जन्मोत्सव कार्यक्रम में हिस्सा लेंगे। साथ ही प्रधानमंत्री इस दौरान Saint Mirabai के सम्मान में एक स्मारक टिकट और सिक्का जारी करेंगे। मीराबाई का जन्म लगभग चौदह सौ अट्ठानवे में राजस्थान की कुड़की गांव में हुआ था। यह एक राजपूत राजकुमारी थी जो मेड़ता के शासक के छोटे भाई रतन सिंह की एकमात्र संतान थी। इनका विवाह 1516 में मेवाड़ के राणा सांगा के पुत्र युवराज भोजराज के साथ हुआ था। मीराबाई सोलहवीं शताब्दी की एक कृष्ण भक्त और कवयित्री थी। यह मध्ययुगीन भारत में भक्ति कवियों की एक मजबूत परंपरा से जुड़ी हुई थी। मीराबाई ने मानवीय संबंधों के माध्यम से भगवान के प्रति अपने प्रेम को व्यक्त किया। इन्होंने कई भजनों और छंदों की रचना की जो आज भी बहुत लोकप्रिय हैं। अगला प्रश्न, एक व्यक्ति जो पूरी आयु तथा क्षमता का हो, पांच वर्ष से भारत के एक समुद्र पारीय नागरिक के रूप में पंजीकृत हो, और भारतीय नागरिकता के लिए आवेदन करने से पहले एक वर्ष से भारत में रहा हो, भारतीय नागरिकता प्राप्त करेगा। आपके विकल्प ए पंजीकरण द्वारा, बी प्राकृतिक रूप से, सी जन्म द्वारा या फिर डी उपयुक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है विकल्प ए पंजीकरण द्वारा। नागरिकता अधिनियम 1955 के अंतर्गत नागरिकता प्राप्ति की पांच शर्तें हैं: जन्म, वंशानुगत, पंजीकरण, देशीकरण और क्षेत्र सम्मिलित होने पर। पंजीकरण द्वारा भारतीय मूल का व्यक्ति जो नागरिकता का आवेदन करने से ठीक पूर्व सामान्यतः सात वर्ष तक भारत में रहा हो, भारतीय नागरिक के नाबालिग बच्चे, कोई व्यक्ति जो पूरी आयु तथा क्षमता का हो एवं उसके माता-पिता भारतीय नागरिक के रूप में पंजीकृत हों, कोई व्यक्ति जो पूरी आयु तथा क्षमता का हो तथा वह या उसके माता-पिता स्वतंत्र भारत में नागरिक के रूप में पंजीकृत हों एवं पंजीकरण का आवेदन करने से ठीक पहले एक वर्ष से वह भारत में निवास कर रहा हो। कोई व्यक्ति जो पूरी आयु एवं क्षमता का हो तथा वह भारत के एक ओवरसीज नागरिक के रूप में पांच वर्ष से पंजीकृत हो या और वह पंजीकरण का आवेदन करने से ठीक पहले एक वर्ष से साधारणतः भारत में निवास कर रहा हो। अगला प्रश्न, हाल ही में भारत और अमेरिका के विशेष बलों का संयुक्त अभ्यास vajra prahar 2023 किस राज्य केंद्रशासित प्रदेश में शुरू हुआ है? A Meghalaya, B Ladakh, C Arunachal Pradesh या फिर डी हिमाचल प्रदेश। इसका सही उत्तर है विकल्प ए। हाल ही में भारत और अमेरिका के विशेष बलों पर संयुक्त अभ्यास vajra prahar 2023 मेघालय के उमरोई छावनी में शुरू हुआ। यह इस अभ्यास का चौदहवां संस्करण है। इस अभ्यास का उद्देश्य सैनिक क्षेत्र में सर्वोत्तम प्रथाओं और अनुभवों को साझा करना है। इस अभ्यास में अमेरिकी दल का प्रतिनिधित्व प्रथम विशेष बल समूह के कर्मियों द्वारा, जबकि भारतीय सेना दल का नेतृत्व पूर्वी कमान के विशेष बल कर्मियों द्वारा किया गया। आपको बता दें कि इस संयुक्त अभ्यास का प्रथम संस्करण 2010 में आयोजित किया गया था, जबकि तेरहवां संस्करण हिमाचल प्रदेश के बकलोह में आयोजित किया गया था। गौरतलब है कि इस अभ्यास में दोनों देश सम्मिलित रूप से आतंकवाद विरोधी अभियानों, हवाई संचालन और पर्वतीय क्षेत्रों में युद्ध का अभ्यास करेंगे। चलिए नोट कीजिए आज का अभ्यास प्रश्न। हाल ही में किस नदी में टेंटेलम नामक दुर्लभ धातु पाई? इसके विकल्प हैं A Sindhu, B Godavari, C Sutlej या फिर डी नर्मदा। इसका सही उत्तर कमेंट्स बॉक्स में देना ना भूलें। मिलते हैं अगले एपिसोड में नए प्रश्नों के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।